तो विराट कोली भाई ने रच दिया है इतियास IPL के इतियास में सबसे ज्यादा सेंचुरी मारने वाले प्लेयर बन चुके लाश्ट मेच में सेंचुरी मारके उन्होंने क्रिस गेल की बराबरी करी थी सेंचुरी की बदोलत मुंबई इंडियंस ग्रूप स्टेज के आखरी मेच के आखरी बोल तक प्लेयोफ की रेस में बनी हुई थी अब बात करते हैं पहले मेच के SRH और MI वाले की अब यार SRH वालो मेरको एक चीज बताओ इस विवरांत शर्मा को तुमने कौन सी गुफा में चुपा रगाता यार विवरांत शर्मा पहली बार ओपनिंग करने उतरे और बंदे ने आते हाफ सेंचुरी जड़ दी बाई इत्ते दिन से काता दू और दूसरे एंट से मैंक अगरवाल जो कि अब तकी साइफिल में पता नी कौन सा नशा करके कहां पढ़ेते हार तो तुम्हें वेसे भी मिली गई अब वही एसारच की गिसीविटी कहानी अच्छा इस्टार्ट मिलने के बावजूद भी एक बड़ा टोटल बनाने में रही नाकाम सारे ओवर्सीज प्लेयर फिर से फेल हो गए अब तुम बोलो गयार तरुन 200 तो बनाये थे उन्हों नहीं था और जब मेच वान खड़े के स्टेडम पे हो और सामने मुंबई होना तो कम से कम सवादोसों तुमें स्कोर बोर्ट पे लगाने बढ़ेंगे तु समझा हां नै तु समझा नहीं अब एमाई के सामने था 201 का टार्गेट जीत की थी बहुत ही ज्यादा जुरत और इने भी फाइनली हाफ सेंचुरी मारी दी अब इशान की सन के फेल होने के बाद में जिम्मेदारी उठाई शर्माजी और केमरून ग्रीन ने फाइनली लीक का आख रिमेच आते आते हमें शर्माजी भी फोम में आते वे दिग और यार केमरून ग्रीन तो वो बंदा है जि दूसरे मेज में तो यार GT की बोलिंग लाइनप को हमारी चीकू भाईया ने पूरा छील के रख दिया जहाँ विराट भाई के साथ में no striking end के सारे बने बाजी struggle कर रहे थे न वहीं विराट भाई की बने बाजी देखे लग जाता की यार विराट भाई अपना खुद का पीछ लेके हैं चीकू भाईया ने जीटी के बोलर्स को जहां चाना वहां मारा कभी इधर मारा, कभी उधर मारा, कभी उपर मारा कभी नीचे मारा, अबे हर जगे मारा भाई तो कौन सा तीर मारा? और तुमारा क्या कॉन्टिबिशन है इसमें? के हिथियास में 17 डक खाके मोस्ट डक खाने वाले प्लेयर बन चुके अब तो डीके भाईया को RCB वालों को जब IPL खतम हो जाये न तो जाते टाइम पे ये डक वाली ट्रोफी भी दे देनी चीए फिर फिर क्या हुआ? फिर फिर क्या? ये देखो ये देखो देखो यार कोहली वाया की जिंदकी भर की महनत लगी भी थी बंदे ने सेंचुरी भी बनाई लेकिन RCB के बोलर तो ठहरे RCB के बोलर उनसे ये फाइनली अच्छा टोटल भी डिफेंड नहीं हो पाया और RCB की प्लेओफ की उमीदे यहीं कटम हो गई और फाइनली मुंबई क्वालिफाई हो गई और अब तुम बोलोगे यार मेज से पहले हार्दिक पांडिया को मुंके संबानी का कोल आया था देखो यार इसके ओपर मैं कुछ नहीं बोलूगा